नमस्कार दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर वेदांत। कैसे हैं आप लोग? और आजकल आप मेरे साथ पढ़ रहे हैं Economy, Indian Economy की सीरीज़, और इस सीरीज़ में ये लेक्चर 16 है। जैसा कि इसके पहले हमने आपको स्पष्ट बता दिया था कि कैसे जो एलपीजी रिफॉर्म है उनकी बैकग्राउंड क्या थी और किस तरह से वो आगे बढ़े होंगे। उम्मीद है कि वो आपको बहुत अच्छी तरह से समझ में आया होगा। आज हम लोग Sick Industry की बात करेंगे, उसके पहले FEMA और FERA की बात करेंगे, है ना। और इन दोनों के आधार पर हम ये देखेंगे कि आगे नाइनटीन नाइन्टी वन के बाद किस तरह से जो औद्योगिक सुधार हैं वो किए गए। ठीक है, तो इसके पहले हमने आपको एमआरटीपी एक्ट और FERA के जो बैकग्राउंड है वो बता दिया था। जो FERA यानी फॉरेन एक्सचेंज रेगुलेशन एक्ट 1973 है ना, ये एक्ट वास्तव में जो विदेशी मुद्रा भारत में आती थी उसके रेगुलेशन का ये कानून है। ठीक है, इसी कानून को फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट के नाम से 1999 में यानी 1999 में पारित किया गया और इसे जून 2000 से लागू किया गया। तो इसका मतलब हुआ कि अब FERA का स्थान किसने ले लिया? FEMA ने। ठीक है ना, तो FEMA ने इसका स्थान लिया है। अब यहां पर सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये हो जाती है कि आखिर FERA को हटा करके जो FEMA लाया गया तो इन दोनों के बीच में डिफरेंस क्या है, ये कैसे FEMA FERA से एक अग्रगामी कदम कैसे है, है ना, ये बात आपको समझना है। क्योंकि ये न केवल प्री लेवल के सवाल इस पर बनते हैं बल्कि इसमें मेंस का भी सवाल बन जाता है। ठीक है, तो सबसे पहले हम आपको ये स्पष्ट कर दें कि जो FERA 1973 में था ना, इसमें एक बहुत महत्वपूर्ण बात ये थी कि जो विदेशी निवेशक हैं वो भारत में 40% से ज़्यादा का निवेश नहीं कर सकते। ठीक है, लेकिन अब आपको मालूम है कि अब इसको ईज करने के बाद 1991 के बाद धीरे-धीरे करते करते बहुत से ऐसे क्षेत्र हैं जहां पर 100% निवेश होता है। ठीक है, यहां तक कि अभी डिफेंस के फील्ड में ना, जहां की 49% तक फॉरेन इन्वेस्टमेंट को मान्यता दी गई थी, अभी जो एक पैकेज दिया प्रधानमंत्री ने कोविड नाइन्टीन के सिलसिले में, उसमें उसका जो डिफेंस के क्षेत्र में भी 74% कर दिया गया है, है ना। तो इसका मतलब ये हुआ कि FERA को, को ईज करने का एक बहुत बड़ा जो कह सकते हैं कि लाभ मिला वो विदेशी निवेश है ना की जो अपर लिमिट है ना उस संदर्भ में रहा। दूसरी महत्वपूर्ण बात यह रही कि जो भी विदेशी निवेशक यहाँ पे पैसा लगाते थे उनको अपने पैसे के बारे में पूरी जानकारी देनी होती थी, पूरी जानकारी शेयर करनी होती थी, लेकिन अब ऐसा कुछ भी नहीं है। ठीक है, तो अब यहां पर देखना है कि फिर जो FERA है उसमें और क्या खास बात है। सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि FERA का जो उल्लंघन होता था, अगर कोई व्यक्ति FERA के उल्लंघन की व्यवस्थाओं का उल्लंघन करता था तो वो एक क्रिमिनल ऑफेंस होता था, वो एक आपराधिक मामला बनता था। जबकि FEMA के संदर्भ में यह है कि अगर FEMA की व्यवस्थाओं का उल्लंघन होता है तो ये सिर्फ एक सिविल केस बनता है, दीवानी मामला बनता है। तो एक तो बहुत महत्वपूर्ण बात यह हो गई कि ये वास्तव में कोई ऐसा नहीं है कि ये इकोनॉमिक क्राइम क्रिमिनल प्रकार का है, बल्कि ये एक सिविल प्रकार का अपराध बन गया है, ठीक है ना। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज जो रहती है, है ना, वो इस FEMA के संदर्भ में जो FERA से उसको अलग करती है, वो बात ये रहती है कि FEMA में हमेशा जब व्यवस्थाओं का उल्लंघन होगा तो उन उस प्रकार के जो आरोप किए जाएंगे उस व्यक्ति पर या कंपनी पर, तो उस आरोप को सिद्ध करने का जो पूरा का पूरी दायित्व है, वो पूरा दायित्व जो आरोप लगाने वाला है उसके ऊपर होगा, ठीक है। जबकि FERA में क्या होता था कि FERA में हमेशा जब कभी भी उल्लंघन होता था तो अपने आप को बेगुनाह घोषित सिद्ध करने के लिए जिसके ऊपर आरोप लगाया जाता था उसको जिम्मेदारी, उसकी जिम्मेदारी होती थी कि वो अपने आप को निर्दोष साबित करे, ठीक है। तो इसका मतलब हुआ कि FEMA में आरोप लगाने वाले के ऊपर जिम्मेदारी होगी कि वो आरोप को सिद्ध करके दिखाए, है ना, एविडेंस उसको देने हैं ना, जिसके ऊपर आरोप लगाया गया है उसको पहले से मान के चला जाएगा कि इसने अभी कुछ नहीं किया है, आरोप जिसने लगाया वो पहले इसको सिद्ध करे, ठीक है। तो एक तरह से जिम्मेदारी का जो पक्ष है पूरी तरह से बदल गया है ना, 180 डिग्री घूम गया, ठीक है। तीसरी चीज जो बिल्कुल ही उसको अलग करती है वो है FEMA में जो पेनल्टी लगाई जाती है, क्योंकि आप जानते हैं कि जब सिविल के मामला बन जाएगा तो स्वाभाविक है कि उसमें जिस प्रकार का जुर्म साबित होगा तो उस साबित होने पर किसी प्रकार का जुर्माना लगाया जाएगा। तो वो जो जुर्माना लगाया जाएगा उसमें एक बहुत महत्वपूर्ण अवधारणा रखी गई है, वो है कंपाउंडिंग की अवधारणा, है ना। कंपाउंडिंग की अवधारणा क्या होती है ये हम बताते हैं, उसके पहले जरा सा हम FEMA की बाकी पेनल्टी के बारे में समझ लें। तो FEMA में ये बात कही गई है कि अगर FEMA का कोई उल्लंघन करता है तो जितनी, अगर वो धनराशि की गणना की जा सकती है तो जितनी भी धनराशि का के संदर्भ में उल्लंघन का आरोप होगा, अगर वो सिद्ध हो गया तो उस धनराशि के 3 गुने के बराबर, है ना, उसको पेनल्टी देनी होगी, ठीक है। और अगर कैलकुलेशन नहीं हो सकता, इस प्रकार की कोई व्यवस्था का घोटाला किया गया है या कोई आरोप लगा हुआ है या इस प्रकार का कोई उल्लंघन किया गया है जिसमें कि पैसे का कैलकुलेशन नहीं हो सकता, तो मैक्सिमम 2 लाख रुपए, है ना, ये पेनल्टी लगेगी, ठीक है। अब हम आते हैं कंपाउंडिंग पर। कंपाउंडिंग की धारणा FEMA को बिल्कुल ही विशिष्ट बना देती है। कंपाउंडिंग की धारणा का मतलब ये होता है कि अगर FEMA के उल्लंघन का कोई मामला ऐसा है जो अभी भी कंटिन्यूअस चल रहा है, यानी उसमें निरंतरता है, तो निरंतरता की स्थिति में ऐसा होगा कि प्रत्येक दिन, हर दिन है ना, पाँच हजार रुपए की दर से, है ना, उसकी जो पेनल्टी है वो कंपाउंड करती चली जाएगी, यानी हर दिन पाँच हजार, हर दिन पाँच हजार, ना, पाँच पाँच हजार रोज उसके ऊपर लगना, लगने लगेगा जब तक कि वो पेनल्टी चुकाएगा नहीं। इसको कहते हैं कंपाउंडिंग की अवधारणा। तो ये अवधारणा उसकी निश्चित रूप से अलग कर देती है FERA से, बिल्कुल ही अलग कर देती है। तो अब स्पष्ट हो गया कि FEMA एक सिविल प्रकार का कानून है, इसमें उल्लंघन होने पर सिविल केस चलेगा। दूसरी बात, इसमें जो पेनल्टी है उसमें कंपाउंडिंग की अवधारणा है। और तीसरी महत्वपूर्ण बात यह है कि जो FEMA के के संदर्भ में आरोप लगाएगा ना, उसको सिद्ध करना होगा, ना कि आरोपी को। फाइनल फाइनली बात आपको यह ध्यान रखना है कि FEMA में, है ना, जो हवाला से संबंधित मामला है या मनी लॉन्ड्रिंग से संबंधित मामला है, है ना, यानी काले धन को सफेद में बदलने से संबंधित जो मामला है, उसका जो संदर्भ है, है ना, उसका जो उसकी जो नोटिस है वो तो यहां का प्रवर्तन निदेशालय यानी ईडी लेगा, समझ गए ना। तो जो प्रवर्तन निदेशालय जो वित्त मंत्रालय के अंतर्गत होता है वो लेगा। और बाकी FEMA के उल्लंघन से संबंधित सारे मामलों को कौन देखेगा? आरबीआई। ठीक है, तो मनी लॉन्ड्रिंग को छोड़ करके, हवाला और मनी लॉन्ड्रिंग को छोड़ करके जो इसमें कह सकते हैं कि FEMA की जो निगरानी वाली अथॉरिटी है वो कौन है? आरबीआई। ठीक है, लेकिन हवाला के संदर्भ में या फिर मनी लॉन्ड्रिंग के संदर्भ में ये जो अथॉरिटी होगी वो ईडी होगी, जो कि वित्त मंत्रालय के अधीन काम करती है। क्लियर है? तो ये हुआ FEMA और FEMA का, FERA और FEMA का अंतर। अब हम लोग इसी क्रम में आगे आते हैं कि जो, क्योंकि ये सारी चीजें तो विदेशी निवेश और फॉरेन एक्सचेंज से संबंधित हो गई। अब हम लोग जिस क्रम में चल रहे थे, इंडस्ट्री के क्रम में चल रहे थे, तो उस इंडस्ट्री के संदर्भ में एक बहुत महत्वपूर्ण चीज होती है बीमार इकाइयां, है ना, रुग्ण उद्योग या Sick Industries, है ना। Sick Industries को लेकर के एक जो कानून है वो है सिक इंडस्ट्रियल कंपनीज एक्ट 1985, है ना। 1985 में यह कानून बनाया गया था Sick Industries के लिए। और इस कानून में की खास बात यह थी कि इसका जो विस्तार है, है ना, वो निजी क्षेत्र की जो औद्योगिक इकाइयां हैं सिर्फ उनको रखा गया था। इसका मतलब हुआ कि इसमें सार्वजनिक क्षेत्र को शामिल नहीं किया गया था, ठीक है। लेकिन जो ये सिक इंडस्ट्रियल कंपनीज एक्ट है ना, जिसको हम संक्षेप में कह सकते हैं सीका, है ना, ये जो सीका है, है ना, इसमें उन्नीस सौ बानवे में संशोधन किया गया और बानवे में संशोधन करके इसका जो विस्तार है वो पब्लिक सेक्टर में भी किया गया। इसका मतलब हुआ कि अब जो बीमार इकाइयों का जो कॉन्सेप्ट है वो निजी क्षेत्र के साथ साथ पब्लिक सेक्टर की जो इकाइयां हैं उनके ऊपर भी लागू होगा, ठीक है। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज ये थी कि इसके जो ये एक्ट है इसके सेक्शन दो और सब सेक्शन 46 डबल ए में, है ना, सेक्शन दो सब सेक्शन फोर सिक्स ए ए, है ना, इसके अंतर्गत बताया गया है कि आखिर रुग्ण इकाइयां या बीमार उद्योग या बीमार इकाइयां होती क्या हैं, ठीक है। तो इसके संदर्भ में जो कॉन्सेप्ट रखा गया था वो एक्युमुलेटेड जो लॉस है यानी संचित हानि है, इसको रखा गया था।
तो संचित हानि का मतलब यह हुआ कि कोई भी कंपनी है ना, आ, साल दर साल जैसे लाभ कमाती है तो उसको संचित लाभ कहते हैं। अगर वो हानि उसमें हो रही है तो एक साल, दूसरे साल, तीसरे साल, इस तरह से कितनी उसकी हानि हुई, इसको हम इकट्ठा करते हैं तो उसको कहते हैं उनका जो जोड़ होता है वो वास्तव में संचित हानि होती है। ठीक है, तो संचित हानि को बेस बनाया गया था Sick Industries के लिए। तो Sick Industries के लिए ये कहा गया पहली बात कि कोई भी इंडस्ट्री अपने रजिस्ट्रेशन के पांच साल के अंदर तो सिक नहीं घोषित की जा सकती है ना। सिक घोषित करने के लिए जरूरी है कि कम से कम है ना उसका जो पंजीकरण है, उसका जो रजिस्ट्रेशन है वो पांच साल या उससे अधिक हो, है ना, उसके कम नहीं होना चाहिए। दूसरी बात, दूसरी चीज ये थी इसमें कि जो भी उस कंपनी की संचित हानि है, जो उसकी एक्युमुलेटेड पूरा लॉस है, वो उस कंपनी के पिछले चार वर्षों की जो औसत नेटवर्थ है, है ना, औसत जो उसकी निवल संपत्ति है, नेटवर्थ है, है ना, उसका फिफ्टी परसेंट या उससे अधिक होना चाहिए। तो संचित हानि उसकी नेटवर्थ से कितना होना चाहिए? आधे से अधिक होनी चाहिए। यानी उसकी पूरी जो संपत्ति है, मतलब जो, जो शुद्ध संपत्ति, निवल संपत्ति या नेटवर्थ है, अगर उसको पूरा बेच भी दिया जाए, है ना, तो पता चला कि उसकी जो लाइबिलिटी है उस कंपनी की, उसके ऊपर जो ऋण वगैरह हैं, है ना, उनका फिफ्टी परसेंट से ज्यादा का भुगतान नहीं हो पाएगा ना। इसलिए यहां पर है कि संचित हानि पिछले चार वर्षों की औसत नेटवर्थ है ना, उसके फिफ्टी परसेंट से है ना ज्यादा होना चाहिए। ये बहुत जरूरी है। यहां पर आपको एक चीज ये ध्यान रखनी है कि आखिर नेटवर्थ को कैसे निकालते हैं। नेटवर्थ निकालने का तरीका यह होता है कि किसी भी कंपनी की जो कुल संपत्ति है, है ना, उस कुल संपत्ति में उसकी जो देनदारी है, है ना, उसकी जो, उसके ऊपर जो लाइबिलिटीज हैं, है ना, तो टोटल असेट माइनस लाइबिलिटीज बराबर क्या हो जाएगा, नेटवर्थ। तो उस नेटवर्थ का फिफ्टी परसेंट से कम नहीं होना चाहिए, उससे अधिक होना चाहिए। और तीसरी बात यह है उसमें कि कोई भी कंपनी तभी सिक हो सकती है जब लगातार तीन क्वार्टर, तीन तिमाही में, है ना, वो ऋण चुकाने में, अपना, अपनी देनदारी चुकाने में विफल रही हो। ये चीज सेक्शन टू सब सेक्शन फोर्टी सिक्स ए ए में सिका के कानून के अंतर्गत लाया गया था। ठीक है, अब यहां पर एक चीज ध्यान रखना है कि ये, क्योंकि ये प्री का बहुत अच्छा सवाल बन सकता है, क्योंकि ये जो तरीका है आ, किसी इंडस्ट्री को सिक करने का, घोषित करने का, ये वास्तव में दो हज़ार तेरह के कंपनी एक्ट के माध्यम से चेंज कर दिया गया, बदल दिया गया। ठीक है, तो ये तरीका आपको ध्यान रखना है बैकग्राउंड के रूप में। अब जो नया तरीका है वो आपको समझना है। नए तरीके की सबसे खास बात यह है, नया तरीका कब लागू किया गया? जो कंपनी एक्ट दो हज़ार तेरह है इसके अंतर्गत। और इसमें यह बात कही गई कि ये जो रजिस्ट्रेशन पांच साल की जो न्यूनतम अवधि रखी गई थी इसको समाप्त कर दिया गया है ना। इसका तो होगा कि अब Sick Industry को घोषित करने के लिए उसके पंजीकरण की कोई न्यूनतम अवधि की सीमा नहीं रह गई, अब वो कभी भी उसको हम सिक घोषित कर सकते हैं। दूसरी बात, दूसरी बात यह है कि अभी तक जो सिक घोषित करने का आधार था वो क्या था, है ना, एक्युमुलेटेड लॉस यानी संचित हानि। अब ये संचित हानि को की जो कॉन्सेप्ट है वो हटा दिया गया। इसकी जगह पर कॉन्सेप्ट रखा गया कि अगर किसी कंपनी को सिक घोषित करना है तो ये देखना होगा कि उसको ऋण चुकाने की जो क्षमता है, उसकी ऋण अदायगी की जो सामर्थ्य है वो उसकी कितनी है। तो ऋण अदायगी की सामर्थ्य को आधार बनाया गया, जबकि पहले क्या आधार था, संचित हानि। तो संचित हानि के स्थान पर अब आधार बन गया ऋण चुकाने की उसकी क्षमता कितनी बची है। अब यह कैसे डिसाइड होगी, इसके लिए दो आधार बनाए गए। आधार नंबर एक में यह कहा गया कि जो भी उसको ऋण देने वाली संस्थाएं हैं, जैसे बैंक हैं या वित्तीय संस्थाएं हैं, जो भी ऋण देने वाली संस्थाएं हैं, अगर वो वित्तीय संस्थाएं, वो ऋणदाता जो संस्थाएं हैं, उस कंपनी के ऊपर जितना ऋण है उसका 50% है ना जमा कराने की मांग करने लगे ना, क्योंकि सिंपली सोचिए कि कोई भी वित्तीय संस्था ना दिए गए ऋण को जमा कराने की मांग जल्दी नहीं करती, क्योंकि उसका इंटरेस्ट मिलता जाता है, तो वो क्यों चाहेगा कि उसकी जो, उसका जो प्रिंसिपल अमाउंट है वो वापस हो, है ना। और ये कब होता है, जब कंपनी लगातार अपने ब्याज का भुगतान करती रहती है, है ना, अपनी किश्तें चुकाती रहती है, तो वित्तीय संस्थाओं को तो अच्छा होता है, उनको तो लाभ होता है। लेकिन अगर देखते हैं कि उनके ब्याज नहीं आ रही है, उनकी किश्तें नहीं आ रही हैं, है ना, और वो कंपनी डूबने जा रही है, तो ऐसे में जो ऋणदाता संस्थाएं हैं वो 50% या उससे अधिक के ऋण चुकाने की मांग अगर करने लगें तो ये एक आधार बन सकता है किसी इंडस्ट्री को सिक घोषित करने का, किसी इंडस्ट्री को बीमार घोषित करने का ये एक आधार बन सकता है। और साथ ही साथ ये भी ध्यान रखना है आपको कि अगर इस प्रकार किसी वित्तीय संस्था के माध्यम से अगर अपने ऋण की, ऋण की वापसी की मांग की जाती है और उसके लिए उसको नोटिस दिया जाता है, तो उस दी गई नोटिस के 30 दिन के भीतर यदि कंपनी ऋण चुकाने में विफल रहती है तो उस कंपनी को हम बीमार इकाई घोषित कर सकते हैं। ठीक है, तो अब ये 2013 के कंपनी एक्ट से जो पहले के क्राइटेरियाज थे वो बदल गए। और ध्यान रखना है कि मूल क्राइटेरिया क्या बदला है कि संचित हानि के स्थान पर जो ऋण वापस करने की सामर्थ्य है, ऋण अदायगी की क्षमता है, इसको आधार बना लिया गया। और इसके लिए क्या किया गया, इसके लिए सिर्फ दो बातें की गई। एक तो ये कि ऋण अदा करने की जो नोटिस दी गई है उस नोटिस के 30 दिन के भीतर कंपनी ने ऋण ना चुकाया हो, और ये साथ ही साथ वो जो कंपनी है उसको जो उन लोगों ने ऋण दिया है वो अपने बकाये ऋण का 50% या उससे ज्यादा की मांग करने लगे। तो स्वाभाविक है कि ऐसी स्थिति में उस इंडस्ट्री को हम सिक घोषित कर देंगे और ये दोनों ही क्षेत्रों में होगा, निजी क्षेत्र में भी और सार्वजनिक क्षेत्र में। जैसा हमने आपको पहले बताया कि उन्नीस सौ बानवे से ये पब्लिक सेक्टर के लिए भी हो चुका है, जबकि पहले ये जब सिका ये कानून बना था तो ये सिर्फ निजी क्षेत्र के लिए बना था। स्पष्ट है? तो इस तरह से हमने आपको FERA और FEMA के बीच में अंतर के साथ साथ बताया कि किस तरह से जो बीमार इकाइयां हैं इनके लिए नई व्यवस्थाएं की गई हैं। अब यहां पर चूंकि एक रेफरेंस निकल आया है कंपनी एक्ट 2013 का, है ना, जो कि निश्चित रूप से काफी बहुत बड़ा सुधार है, एक है कंपनी एक्ट 1956 का। तो जो 19 कंपनी एक्ट 1956 का है, उन्नीस सौ छप्पन का जो कंपनी एक्ट है, उसमें जो संशोधन करके 2013 का कंपनी एक्ट बनाया गया है, इसमें तमाम प्रकार की कंपनियों को लेकर के काम करना शुरू किया गया है, जिसमें कि खास तौर से वन पर्सन कंपनी है ना, और जो लिमिटेड लाइबिलिटीज वाली कंपनी है, है ना, या जो प्राइवेट कंपनी है, प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है, इनके बीच में जो अंतर होता है ये एक बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट बन चुका है। इसलिए हम आपको अगले लेक्चर में पहले कंपनी एक्ट से बनाई गई जो तीन चार प्रकार की कंपनियां होती हैं इनके बीच में अंतर बताएंगे कि क्या होती है प्राइवेट लिमिटेड कंपनी, क्या होती है वन पर्सन कंपनी, क्या होती है एलएलपी, है ना, मतलब लिमिटेड लाइबिलिटीज जो पार्टनरशिप है वो क्या होती है, पार्टनरशिप कंपनियां क्या होती हैं, जितने प्रकार की कंपनियां होती हैं उनको उनके उनकी परिभाषा और उनके बीच का जो अंतर है ये बताएंगे। और साथ में आपका जो अगला पार्ट होगा उसमें हम आपको जो जो एलपीजी रिफॉर्म आया सामने 1991 में, उसमें फिर औद्योगिक विकास के लिए क्या-क्या उपाय किए गए हैं इस पर हम लोग चर्चा करेंगे। ठीक है, तो पिछले वीडियोस को देखते जाइए और आगे के वीडियो पर भी ध्यान रखिए, क्योंकि ये सब मिला करके एक कंपोजिट पैकेज बन रहा है और सभी वीडियोस आपके लिए महत्वपूर्ण हैं। अगर आपको ऐसा लगता है तो आप इसे लाइक करिए, शेयर करिए और जुड़े रहिए। Thank you.